नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। थंबनेल देख के तो आप लोग यही समझ रहे होंगे कि क्या मैं पागल तो नहीं हो गया हूँ, या मतलब धरती पे ज़मीन खरीदना तो समझ में आता है, चांद पे ज़मीन कैसे खरीद सकते हैं, है ना, यही सोच रहे होंगे आप लोग। तो आप लोग मुझे ये बताइए कि आप लोग सुशांत सिंह राजपूत के बारे में जानते तो होंगे। उन्होंने अपने लिए एक ज़मीन चांद पे खरीद रखी थी, है ना, कुछ ज़मीन का टुकड़ा उन्होंने चांद पे खरीदा था, ऐसा हम लोग जानते हैं, ऐसा न्यूज़ में हमने सुना है बहुत जगह, है ना। तो क्या यह वाकई पॉसिबल है कि हम चांद पे ज़मीन खरीद सकते हैं? अगर खरीद सकते हैं तो उसका रजिस्ट्री का प्रोसेस क्या है, किस तरह से हम रजिस्ट्री करा सकते हैं, कितने रुपए में कितना एकड़ ज़मीन हम खरीद सकते हैं, कौन बेच रहा है इस ज़मीन को, और अगर मान लीजिए हम उस ज़मीन को अगर ख़रीद लेते हैं तो उस पर मालिकाना हक कैसे मिलेगा, हम उस ज़मीन तक पहुंचेंगे कैसे, उस ज़मीन को देखेंगे कैसे, क्या हम इन फ्यूचर उस ज़मीन को बेच सकते हैं? ये तमाम सवालात जो है हमारे मन में आ रहे हैं और इसी बात पे जो है हम लोग आज का इस वीडियो में चर्चा करेंगे और आपको प्रॉपरली दिखाएंगे कि आपको ज़मीन कैसे ख़रीदना है, कहाँ से ख़रीदना है, कितने रुपए में ख़रीदना है। नमस्कार दोस्तों, मैं जयकरण ब्लैस से स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल technical jaik में। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए लैपटॉप के स्क्रीन पे चलते हैं और समझते हैं पूरा प्रोसेस।
तो चलिए, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरे लैपटॉप के स्क्रीन पे मैंने एक वेबसाइट लॉगिन करके रखा है लूनार रजिस्ट्री डॉट कॉम। ठीक है, तो लूनार रजिस्ट्री डॉट कॉम जो है एक वेबसाइट है जहां से आप जो है चांद के ऊपर ज़मीन बुक करा सकते हैं, वहां से ज़मीन खरीद सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है welcome to the moon. तो कुछ इस तरह का इंटरफेस है, बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरफेस बना रखा है वेबसाइट का, है ना। और हम अगर ऊपर देखें मेन्यूज चेक करें तो यहाँ पे home, buy moon property, what you get, our story, F A Q, contact us and cart. ठीक है, तो इस तरह का जो है इनका इंटरफेस है। तो हम लोग सीधा बाय moon property पे क्लिक करेंगे। थोड़ा सा वेबसाइट लो, लोड होने में टाइम ले रहा है। रीज़न है कि इस वेबसाइट पे ट्रैफिक ही बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आजकल आ, सब कुछ अलग करने की सोच रहे हैं। तो ये ज़मीन चांद पे ख़रीदने के लिए बहुत लोग एक्साइटेड रहता है, समझ रहे हैं ना। तो वहाँ भी अभी लिमिटेड ज़मीन ही बचा हुआ है, है ना। अभी बारह अराउंड दस बारह प्रोजेक्ट ही बचा हुआ है मून पे, मैं रिसेंटली चेक किया था इसको। ठीक है, चलिए, तो ये पेज लोड हो चुका है और हम नीचे आते हैं। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, choose your landing site on the moon. ठीक है, तो इनके पास देख लेते हैं अभी करंटली कितना ज़मीन बचा हुआ है अभी सेल आउट के लिए, सेलिंग के लिए। तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह, बारह साइट इनके पास है सेल होने के लिए। और क्या क्या है देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे है sea of tranquillity, lake of dreams, lake of happiness, Moscoviness, sea of vapours, the lunar उसके बाद Taurus mountain, sea of rains, ocean of storms, bay of rainbow, sea of cloud, eastern sea. तो ये जो है साइट बचे हुए हैं। थोड़ा सा हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा चांद का रियल इमेज। ये जो है चांद का रियल इमेज है और ये जो ज़मीन की जो प्रॉपर्टी साइट्स दिख रहे हैं ना, वो चांद पे कहाँ स्थित है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे। चलिए, जैसे मैं कर्सर यहाँ पे ला रहा हूँ, देखिए यहाँ पे सी ऑफ रेन्स जो है ये ज़मीन यहाँ पे है, है ना। और हम यहाँ पे चले लेक ऑफ ड्रीम्स, ये यहाँ पे स्थित है। और हम कहीं देख लेते, ये देखिए यहाँ पे भी है सी ऑफ ट्रंक्वालिटी, ये यहाँ पे स्थित है, ठीक है। तो चलिए हम प्रॉपर्टी सेलेक्ट करते हैं। जैसा कि सी ऑफ ट्रंक्वालिटी मुझे लेना है तो सी ऑफ ट्रंक्वालिटी पे हम करेंगे क्लिक। सी ऑफ ट्रंक्वालिटी पे क्लिक करने के बाद हमें क्या करेगा, नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट किया जाएगा और वहाँ पे हमें जो है इसका रेट वगैरह जो है दिखाया जाएगा कि रेट क्या है और क्या-क्या स्टेप्स हैं इनको इस प्रॉपर्टी को ख़रीदने का, ठीक है। तो पेज लोड हो रहा है और I hope कि बहुत जल्द लोड हो जाएगा, अराउंड लोड हो ही गया है, जी हाँ। तो चलिए हम लोग पेज पे पहुँच चुके हैं। अब देखिए ये जो है आ, कुछ इस तरह से दिखता है। अगर हम नज़दीक से देखें तो कुछ इस तरह से दिखेगा ये ज़मीन का क्षेत्र, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए मून में ये ये क्षेत्र होगा, मैंने पहले भी दिखा दिया आपको। अब देखिए welcome to the moon, you are viewing property in the sea of tranquillity. इसका जो प्राइस है, प्राइस पर एकड़ बयालीस दशमलव तीन सात डॉलर है। बयालीस दशमलव तीन सात डॉलर अगर इंडियन करेंसी में देखें हम तो U S D to I N R, ठीक है, क्या था बयालीस दशमलव तीन सात। चलिए तो हम यहाँ पे टाइप करते हैं बयालीस दशमलव तीन सात, लगभग जो है पैंतीस सौ रुपये का जो है एक एकड़ ज़मीन मिलेगा हमें यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्लिक करते हैं प्राइस इस वाले ऑप्शन पे। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टेप वन है और स्टेप वन में क्या है, please enter the full legal name of the property owner, ठीक है। चाहे वो इंडिविजुअल हो, चाहे ग्रुप हो, चाहे बिजनेस हो, बिजनेस एंटिटी हो, as it shall appear on the documents, ठीक है। तो चाहे वो कोई इंडिविजुअल आदमी अपने नाम से खरीद रहा हो या किसी के नाम से खरीद रहा हो, चाहे दो चार आदमी, दो से अधिक आदमी मिल के इस ज़मीन को खरीद रहा है या फिर बिजनेस एंटिटी है, तो उनका जो है लीगल नेम यहाँ पे हमें डालना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम डालेंगे नाम, तो यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस है वो पढ़ लेते हैं। प्लीज़ यूज़ अपर और लोअर केस कैरेक्टर्स, मतलब जो भी नाम डालेंगे एक कैपिटल लेटर्स तो होना ही चाहिए। तो जैसे मैं यहाँ पे अपना ही नाम डाल देता हूँ फ़िलहाल, ठीक है। तो जैसे कि मैंने फॉर एग्जांपल ये अपना नाम डाल दिया, ठीक है। यहाँ पे कह रहे do not use all caps, मतलब कि कोई ऐसा भी मत करना कि पूरा का पूरा कैपिटल लेटर ही डाल देना। अब उसके नीचे एक लाइन और लिखा हुआ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान रखिएगा।
Did you spell the name correctly, are you hundred percent sure? जो भी नाम आपने डाला है क्या उसका स्पेलिंग सही है, आप पूरा हंड्रेड परसेंट श्योर हैं? अगर नहीं है तो एक बार फिर से चेक कर लीजिए। क्यों ऐसा ये इन्होंने लिखा है, ये लिखने का कारण यही है कि आ, गलती से भी कोई स्पेलिंग अगर आप मिस कर देते हैं तो आप अपने ज़मीन पे अपना आ, मालिकाना हक नहीं ले सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टेप टू में देखिए क्या लिखा हुआ है, please select total acre to be purchase for the this honour only. ठीक है, तो यहाँ एक एकड़ ज़मीन का दाम पहले ही दिखाया था हमने बयालीस दशमलव तीन सात पर एकड़। अगर हम तीन एकड़ ज़मीन लेते तो दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और ज़मीन मुझे पड़ेगा अड़तीस पॉइंट वन थ्री पर एकड़ पे। अगर हम पाँच एकड़ ज़मीन इकट्ठा लेते हैं तो छत्तीस दशमलव जीरो एक पर एकड़ मिलेगा। अगर दस एकड़ ज़मीन लेते हैं तो पूरा का पूरा बीस परसेंट डिस्काउंट, लगभग ये समझ लीजिए अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास जो है, अट्ठाईस उनतीस सौ रुपये के आसपास जो है आपको पर एकड़ ज़मीन मिलेगा अगर आप दस एकड़ लेते हैं तो। अब देखिए नीचे एक नोट लिखा हुआ है, लिमिट, कितना ज़मीन आप एक बार में ख़रीद सकते हैं। ये कह रहा है कि टेन एकड़ पर ऑनलाइन परचेस। अगर आप ऑनलाइन इस वेबसाइट से परचेस करते हैं तो मैक्सिमम आप दस एकड़ ही ज़मीन ही खरीद सकते हैं। अगर दस एकड़ से ऊपर ज़मीन खरीदना है तो अगर आप यूएस में हैं तो इनके ऑफिस में कांटेक्ट कीजिए जाके, और अगर आप आउट ऑफ कंट्री है तो आप कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करके इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे स्टेप थ्री में चलते हैं। अब हम लोग स्टेप थ्री में देखिए बहुत ही अच्छा चीज़ है। यहाँ पे लिखा हुआ है if this property is intended to be given as a gift we will include a free gift note which is with the shipment. ठीक है, please check for spelling errors before submitting. यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर यह ज़मीन आप किसी को गिफ्ट में देना चाहते हैं तो जो ये कंपनी है जिसको आप गिफ्ट दे रहे हैं उसके लिए एक जो है ना गिफ्ट नोट भी जो है डाल के देगा उस डॉक्यूमेंट के साथ, थोड़ा अच्छा लगता है, प्रेजेंटिंग अच्छा लगता है। तो जो भी आपको नोट लिखना है वो नोट जो है आप यहाँ पे गिफ्ट मैसेज बॉक्स में यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, और स्पेलिंग का आपको ही ध्यान रखना है। अगर आपने स्पेलिंग जो भी लिखा, मतलब जो भी स्पेलिंग आप लिखोगे तो वही स्पेलिंग छापेगा, वो ठीक नहीं करेगा स्पेलिंग को, वो आप जो लिखोगे एज इट इज़ वही छाप देगा वो गिफ्ट कार्ड पे। अब यहाँ पे कह रहा है प्लीज़ नोट 75 कैरेक्टर मैक्सिमम, ये 75 कैरेक्टर का ही होगा, ठीक है ना। तो it's a card not a letter, ये एक कार्ड की तरह होगा, छोटा सा, लेटर नहीं होगा कि आप पूरा पन्ना का जो है एक एक जो है वो निबंध लिख दिए, ऐसा नहीं करना है। आपको एक गिफ्ट कार्ड की तरह जो है दो चार लाइन का मतलब पचहत्तर कैरेक्टर का आप जो है नोट तैयार कर सकते हैं। ठीक है, अब कह रहा है prefer a blank card, simply enter blank in the field. आप चाहते हैं कि भाई ऐसा है ये गिफ्ट कार्ड हमें ब्लैंक मिलना चाहिए, है ना, मुझे एक गिफ्ट कार्ड भी भेज दो जो ब्लैंक हो, मैं खुद मैनुअली लिखूंगा सुंदर वाले पेन से। तो आप इस बॉक्स में जो है, आप इस गिफ्ट बॉक्स में जो है ये ब्लैंक लिख देंगे, सिर्फ ब्लैंक लिख दो, आपके साथ आपका डॉक्यूमेंट के साथ एक गिफ्ट कार्ड भी भेज देगा, वो भी ब्लैंक। अब देखिए एक चीज़ और यहाँ लिखा है, sorry but please don't use emojis, they won't print properly. जो भी आप नोट लिखेंगे, गिफ्ट नोट लिखेंगे, उसमें जो है आप इमोजी का उपयोग ना करें, क्योंकि वो इमोजी प्रिंट आउट होने में प्रॉब्लम करती है, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं स्टेप फोर पे, ठीक है। स्टेप फोर में लिखा है given property for a special occasion such as a birthday, anniversary और holiday, at no addition charge will be custom date the document to commemorate the occasion at your request. Actual claim to the property commences on the other date, order date, ठीक है। मतलब ये कहना चाह रहा है कि आ, अगर आप इस प्रॉपर्टी को किसी को ख़रीद के देते हैं, मान लीजिए गिफ्ट के तौर पे, तो आप किसी न किसी ओकेशन पे मान लीजिए देना चाहते हैं कि किसी का बर्थडे है तो हम चांद किस पे ज़मीन खरीद के भैया गिफ्ट दे देते हैं, किसी का एनिवर्सरी है तो हम गिफ्ट दे देते हैं, है ना। हॉलीडे गिफ्ट देना है किसी को कि कभी हॉलीडे पे चल रहे तो हॉलीडे गिफ्ट देना है। तो जो भी डेट होगा स्पेशल, जैसे birthday date, anniversary date, holiday date, अगर आप चाहते हैं कि वो स्पेशल डेट इस डॉक्यूमेंट पे छप के आना चाहिए यादगारी के लिए, तो ये कंपनी क्या करेगी, वो डेट भी छाप के देगी आपको। यहाँ से जो है, यहाँ से वो डेट मेंशन कर देना, आप देख सकते हैं यहाँ से वो डेट मेंशन कर देना है, ठीक है। तो जो भी डेट आप मेंशन कर दोगे स्पेशल डेट, वो छाप के भेज देगा। अब यहाँ पे कह रहा है if no date is entered, ठीक है, if no date is entered today's date will appear on the documents. मतलब कि अगर कोई भी डेट अगर आप इसमें नहीं फिल करते हैं तो जिस डेट को आप ज़मीन खरीदते हैं उसी डेट का जो है ये डॉक्यूमेंट छप के आ जाएगा, वही डेट यहाँ पे फीड कर देगी कंपनी ऑटोमेटिक, ठीक है। बाकी ये सारे ऑप्शनल है, ये अगर आप करते हो तो आपको चार्जेस पे करने पड़ेंगे, तो इसको कुछ नहीं करना है, आपको आगे बढ़ना है। अब यहाँ पे कह रहा है फाइनल स्टेप है सबमिट ऑर्डर, ठीक है। तो यहाँ पे हम प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करेंगे। प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद हमें जो है शॉपिंग कार्ट में जो है ये रिडायरेक्ट कर दिया। आप यहाँ पे देख सकते हैं लूना सिक्योरिटी इंटरनेशनल ये कंपनी का नाम है। और यहाँ पे शॉपिंग कार्ट में देख सकते हैं वन एकड़ package sea of tranquillity tranquillity में हमने ये ज़मीन बुक किया है। ऑनर का नाम यहाँ छप के आएगा जो हम करेंगे, और गिफ्ट मैसेज आएगा इसमें, ठीक है। उसके बाद जो है ये ज़मीन का जो प्राइस हमने एक एकड़ सेलेक्ट किया था तो वो इतना प्राइस है। अब यहाँ पे देखिए acre deluxe package sea on tranquillity owner का नाम वगैरह, ठीक है। तो एक शिपिंग एक बिलिंग एड्रेस आएगा आपका। उसके बाद यहाँ पे लोकेशन से सेलेक्ट करना है कहाँ से आप हैं, तो वो डाल के ऐड शिपिंग पे क्लिक करना है।
ऐड शिपिंग पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं, अगर आप एयर मेल के थ्रू अगर आप ये डॉक्यूमेंट लेना चाहते हैं तो उनचास डॉलर एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, और अगर आप जो है ईमेल के थ्रू डॉक्यूमेंट लेना चाहते हैं तो आपको बारह डॉलर मिलेगा। ठीक है, एयर मेल के थ्रू डॉलर मतलब कि वो आपको जो है फिजिकल हार्ड कॉपी भेजेगा आपके पास, और अगर आप ईमेल के थ्रू लेते हैं तो आपको जो है वो मेल पे देगा डॉक्यूमेंट। ठीक है, जो भी है आप यहाँ पे ऐड शिपिंग में क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं ऐड शिपिंग में मैंने क्लिक किया तो बारह डॉलर यहाँ ऐड कर दिया है, और यहाँ पे जो है चौरासी डॉलर मैंने एक्चुअली ये यहाँ भी एक एकड़ सेलेक्ट कर लिया था, मतलब मैंने टोटल दो एकड़ सेलेक्ट कर लिया है, तो यहाँ पे टोटल हमारा जो है दो एकड़ का दाम दिखा रहा है। ठीक है, और बारह डॉलर हमारा शिपिंग चार्ज दिखा रहा है वो डॉक्यूमेंट का। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं नीचे और आते हो, यहाँ पे देखते हैं if you have a discount coupon और gift certificate please enter the code and click on apply. अगर कोई भी कूपन या कोड आपको मिलता है तो आप देख के अप्लाई करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कंटिन्यू शॉपिंग और मतलब और ऐड करना है तो यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हैं। चेकआउट करिए अगर नहीं लेना है तो। आप पेमेंट जो है ना पेपल से भी कर सकते हैं, तो पेपल से अगर आप करते हैं तो आपको तैंतीस दशमलव चौवालीस डॉलर एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, इनका इंटरेस्ट चार्ज पे करना पड़ेगा। चेकआउट पे क्लिक करेंगे, चेकआउट पे क्लिक करने के बाद आपको पेमेंट गेटवे में रिडायरेक्ट करेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे डिलीवरी एड्रेस पूछ रहा है कहाँ डिलीवरी करना है आपको ये डॉक्यूमेंट, ये डिलीवरी मतलब किस एड्रेस पे जो है आपको रजिस्ट्री करके देगा ये। तो टोटल ये आप delivery name, country, delivery address, city, state, postal code, telephone, cell number, email, email का कंफर्म ईमेल, ये टोटल देने के बाद जो है आप remember my name address for my future purchase, अगर आप ये टिक करते हैं तो ये नेक्स्ट परचेस में सीधा जो है आपका नाम ऑटोमेटिक ले लेगा आईडी से। ठीक है, अब पेमेंट जो है पे विथ पेपल या फिर पे बाय क्रेडिट कार्ड, दो आपके पास ऑप्शन है, दोनों में से जो यूज़ करना है आप कर सकते हैं। और उसके बाद पेमेंट करेंगे, आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा और आपका डॉक्यूमेंट आपको जो है ईमेल के थ्रू मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह से जो है आप अपना ज़मीन जो है चांद पे खरीद सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे।